नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, रिसर्च, रिसर्च और रिसर्च, ये वो चाबी है जिसने अमेरिका की सेना को दुनिया में सबसे ताकतवर बना के रखा हुआ है और आगे ये और ज़्यादा ताकतवर बनाती जा रही है। और इसकी मदद से ही अमेरिका अपने दुश्मनों से ताकत के मामले में मीलों दूर निकलता जा रहा है। चीन और रूस अमेरिका के एक कदम पास आते हैं, लेकिन अमेरिका फिर चार कदम उनसे दूर चला जाता है। लोग हर साल अमेरिका की भर भर कर आलोचना करते हैं कि जी अमेरिका अपनी सेना पर इतना खर्च क्यों करता है, अमेरिका साढ़े सात सौ अरब डॉलर उड़ा देता है अपनी सेना पर तो, जबकि मैं आपको बताऊं कि चीन करीबन तीन सौ अरब डॉलर, भारत सत्तर अरब डॉलर और रूस साठ अरब डॉलर खर्च करता है। हालांकि आप कहेंगे कि अमेरिका इतना सारा पैसा, मतलब कि चीन से भी लगभग तीन गुना से भी ज्यादा बजट रखता है अपनी सेना का, क्यों? इसका सबसे बड़ा कारण है रिसर्च। अमेरिका अपना ज़्यादातर पैसा फूकता है नए नए हथियार बनाने में और पुराने हथियारों को और ज़्यादा धार देने में, जैसे कि उसने अब एक बार फिर से कर दिखाया है। अमेरिका की सेना ने वो इतिहास रच दिया है जो बाकी के देश सोच भी नहीं रहे हैं। और जब मैं इस हथियार का नाम आपको बताऊंगा ना तो आप कहेंगे कि क्या बस ये हथियार, लेकिन जब मैं आपको इसका काम बताऊंगा तब आप भी माथा पकड़ लेंगे कि अमेरिका इतनी लंबी सोच कर चल रहा है। तो खैर चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं अमेरिका की सेना के इस नए कारनामे पर। दरअसल अमेरिका की सेना पिछले सत्ताईस सालों से एक हथियार बनाने में जुटी हुई है। कहने को तो ये एक छोटा सा हथियार है, लेकिन इसे बनाने में अमेरिका की सेना के पसीने छूट गए। स्क्रीन पर आप उसे देख भी सकते हैं। इसका नाम है mq-25। तो क्या है ये? दरअसल ये एक तरीके का ड्रोन है। ये एक एरियल रिफ्यूलिंग ड्रोन है, यानी कि जो लड़ाकू विमान है उन्हें हवा में ही उनकी रिफ्यूलिंग कर दे, उन्हें ईंधन प्रोवाइड करा दे ताकि उन्हें ज़मीन पर ना आना पड़े। इससे लड़ाकू विमान की रेंज बढ़ जाती है। लेकिन अमेरिका ने इसे बनाया क्यों, इसकी जरूरत क्यों पड़ गई? क्योंकि अमेरिका के पास तो बड़े बड़े एयर रिफ्यूलर हैं, एक साथ बीस बीस तीस तीस लड़ाकू विमान को रिफ्यूल कर दे, फिर एक ऐसा ड्रोन जो मुश्किल से दो लड़ाकू विमान को रिफ्यूल कर सकता है। तो इसके पीछे था अमेरिका का एक खास मकसद। दरअसल अगर कहीं पर युद्ध हो रहा है और युद्ध के बीच में किसी लड़ाकू विमान को रिफ्यूल करने की जरूरत पड़ती है तो वहां पर जो रिफ्यूलर जाएगा काफी बड़ा एयरक्राफ्ट होता है, दुश्मन चाहे वो कितना भी कमजोर क्यों ना हो बड़ी आसानी से उसे डिटेक्ट कर सकता है और उसे एक छोटी सी मिसाइल से भी मारकर गिरा सकता है। वहीं जो mq-25 Stingray है, एक तो साइज में छोटा है, भले ये दो लड़ाकू विमान को रिफ्यूल कर दे, लेकिन ये युद्ध के बीच में सीधा जाकर लड़ाकू विमानों की रिफ्यूलिंग कर सकता है और इसे डिटेक्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि ये काफी हद तक स्टेल्थी है। ऐसे में ये बीच युद्ध के दौरान जो लड़ाकू विमान है उन्हें रिफ्यूल करके उनकी रेंज एक्सटेंड कर सकता है ताकि वो युद्ध के मैदान में ज़्यादा समय तक उड़ सकें, और ये एक बहुत ही स्ट्रेटेजिकल एडवांटेज देगा। दूसरा बड़ा कारण इसके पीछे ये था कि अमेरिका को एक बड़ी दिक्कत सामने आ रही है पिछले तीस सालों से। क्या दिक्कत है कि अमेरिका के जो जंगी बेड़े होते हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, दुनिया भर में ट्रैवल करते हैं। अब ये क्या करते हैं कि इन पर तैनात होते हैं लड़ाकू विमान, पचास साठ लड़ाकू विमान बड़ी आसानी से इस पर आ जाते हैं। और ये जब दुनिया भर में जाते हैं तो इनके लड़ाकू विमान लगातार उड़ते रहते हैं और पेट्रोलिंग भी करते रहते हैं। अब जो लड़ाकू विमान है, अगर वो अमेरिका के किसी एयरबेस के आसपास है तो उसे रिफ्यूल किया जा सकता है, आसान है। लेकिन मान लीजिए कि कहीं पर एयरक्राफ्ट कैरियर ऐसी जगह पर है जहां पर आसपास अमेरिका का सैन्य बेस नहीं है, तो अमेरिका को उस जगह पर ऑपरेशन करने हैं, लड़ाकू विमान जो एयरक्राफ्ट कैरियर है उससे उड़ना शुरू होंगे, ऑपरेशन करेंगे। लेकिन अगर उन लड़ाकू विमानों को रिफ्यूलिंग की जरूरत पड़ गई तो ऐसे में उन्हें रिफ्यूल कैसे करेगा? ऐसे में काम आता है ये 25 Stingray. यह क्या कर सकता है कि एयरक्राफ्ट कैरियर पर तैनात हो सकता है, उसी से उड़ेगा, दो दो करके जो जितने भी लड़ाकू विमान हैं उन सबको रिफ्यूल कर देगा। और इसका साइज भी छोटा है, ऐसे में बड़ी आसानी से इसे तैनात किया जा सकता है किसी भी एयरक्राफ्ट कैरियर पर। और इसकी जो लेंथ है मुश्किल से 16 मीटर है, यानी कि काफ़ी कॉम्पैक्ट है। लेकिन जो इसकी रेंज है 930 किलोमीटर, यानी कि 930 किलोमीटर दूर जाकर भी ये रिफ्यूलिंग अंजाम दे सकता है। और आपको बता दूं कि ये अब बनकर पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। इतना ही नहीं, अमेरिका की नौसेना ने पहला इससे रिफ्यूलिंग अभी एक हफ्ते पहले अंजाम भी दिया है। इससे जो एक F A eighteen super hornet है उसकी रिफ्यूलिंग भी की जा चुकी है। स्क्रीन पर आप उसकी फोटो देख सकते हैं। नहीं नहीं, अब अमेरिका की नौसेना में इसे शामिल भी किया जा सकता है। और मेरे ख्याल से अब आप समझ गए होंगे कि क्यों अमेरिका हर साल साढ़े सात सौ अरब डॉलर खर्च करता है। अमेरिका कहता है कि हम पैसा पानी की तरह बहा देंगे, लेकिन हमारी सेना किसी से भी पीछे नहीं होनी चाहिए। अमेरिका का यही एटीट्यूड उसे एक संपूर्ण सुपर पावर बनाता है। हालांकि आपका इस पर क्या व्यू पॉइंट है कमेंट करके जरूर बताएगा। वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you for watching video.